हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Paralysis के बारे में डिटेल से बताऊंगा कि पशु में यदि Paralysis हो जाए तो क्या इलाज करना चाहिए, क्या Symptoms होते हैं, किस तरह से उसका Diagnosis करना चाहिए और ये Paralysis कितने प्रकार का होता है। मेरे पास बहुत ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि सर Paralysis के बारे में हमें डिटेल से वीडियो बना करके दे, तो Paralysis के बारे में आज डिटेल से बताया जाएगा। एक और बताना चाहता हूँ कि वीडियो लंबी होगी, इसलिए वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को आप पूरी देखना। यदि वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा कि Paralysis क्या होता है, किसके कारण होता है। तो वीडियो आप पूरी देखें। देखो, Paralysis एक क्या है कि नर्वस सिस्टम की एक नर्वस सिस्टम का ही एक रोग होता है, जिसमें क्या है कि आपकी जो गाय व भैंस होती है, गाय व भैंस के अलावा भी ये घोड़े व कुत्तों में भी Paralysis पाया जाता है। यदि पशुओं के जो आगे वाले पैरों में यदि पे, ए, Paralysis हो जाता है, यानी लकवा हो जाता है, तो उसे हम Radial Paralysis कहते हैं। और जो पीछे वाले पैरों में यदि Paralysis हो जाता है तो उसे Paralysis हिंड ऑफ लिम्ब कहते हैं, इन Paralysis of hind limb कहते हैं। यानी Paralysis. और पशुओं की यदि गर्दन में हो जाए तो उसे हम Neck Paralysis कहते हैं, जिसमें पशु के गर्दन एक ही स्थान पर या रहता है या नीचे झुकी हुई रहता है या मरोड़ कर रहता है, तो उसे हम Neck Paralysis भी कहते हैं। पशु की पूरी बॉडी के अंदर भी Paralysis हो जाता है। तो इसलिए Paralysis जो लकवा होता है वो कितने प्रकार का होता है इसके बारे में बताऊंगा। Paralysis कितने भागों में डिवाइडेड होता है। तो Paralysis कई प्रकार का होता है, जिस प्रकार से पहला बताता हूँ Monoplegia. Monoplegia Paralysis क्या होता है, पशुओं के जो आगे वाले पैर हैं उसका एक पैर और पशुओं के पीछे वाले पैर में यदि एक पैर में यदि लकवा हो जाता है या Paralysis हो जाता है तो उसे Monoplegia बोलते हैं। Diplegia बोलते हैं पशु के जो आगे वाले दोनों पैरों में यदि Paralysis हो जाए और इसी प्रकार पशु के जो पीछे वाले दोनों पैरों में यदि Paralysis हो जाए तो तो इसे हम Diplegia बोलते हैं। इसी प्रकार Hemiplegia, जिसमें क्या है कि पशुओं का कोई एक खास हिस्सा होता है, यदि उसके अंदर यदि Paralysis हो जाए तो उसे हम Hemiplegia बोलते हैं। इसी प्रकार होता है Quadriplegia. Quadriplegia में क्या होता है, पशुओं के जो चारों पैर हैं उनमें लकवा मार जाता है। इसी प्रकार Paraplegia, जो इस प्रकार के जो ये Paralysis के जो मैंने आपको बताए हैं, ये इतने प्रकार का पशु में Paralysis होता है जो मैंने आपको डिवाइडेड करके बता दिया है। अब मैंने आपको अच्छी तरह समझा दिया कि Paralysis कितने प्रकार का होता है। अब Paralysis के कारण क्या है कि पशु में Paralysis होता क्यों है, यानी पशु में लकवा क्यों हो जाता है। देखो, यदि आपका पशु कहीं कारणवश यदि गिर जाता है तो उसकी वजह से भी आपके पशु में Paralysis हो जाता है। यदि आपके पशु में यदि आप कहीं यदि भूल में यदि पशु को चोट मार देते हैं या किसी डंडे से मार देते हैं उसकी रीढ़ की हड्डी के ऊपर, तो यदि आपका पशु गिर जाता है तो उसकी वजह से भी आपके पशु में Paralysis हो जाता है। कई बार इस प्रकार के यदि कोई इंजेक्शन भी लगा दिया जाते हैं, जिस इंजेक्शन की वजह से भी आपके पशु में Paralysis हो जाता है। आपने देखा भी होगा कि कई बार आपके जो पशु चिकित्सक या सहायक पशु चिकित्सक कई बार पशु को इस प्रकार का इंजेक्शन लगा देते हैं और उस इंजेक्शन लगने के बाद में आपका पशु खड़ा नहीं हो पाता है या उसका एक अंग या पार्ट उसका काम नहीं कर पाता है, तो वो भी Paralysis में ही चला जाता है। यदि आपका पशु जिस प्रकार से यदि कोई पॉइजन हो जाए, कुछ इस तरह का जहरीला पदार्थ खा ले, उसकी वजह से भी आपके पशु में Paralysis हो जाता है। यानी Paralysis कई कारणों से हो जाता है। यदि आपके पशु में यदि जिस प्रकार से मिल्क फीवर है या डाउन काउ सिंड्रोम है, मिल्क फीवर में भी यदि आपका पशु कई लंबे समय तक या डाउनस काउ सिंड्रोम की वजह से यदि आपका पशु लंबे समय तक यदि बैठा रहता है तो उसकी बैठे बैठे रहने से उसकी नर्वाइकल नर्वें हैं वो दब जाती हैं। दब जाने के कारण आपके पशु में क्या है कि Paralysis में चला जाता है। यानी Paralysis आपके पशु में कई कारणों से हो सकता है। या आपके पशु में विटामिन्स की डेफिशिएंसी हो जाए तो भी आपके पशु में Paralysis हो जाता है। यदि आपके पशु में जिस प्रकार से एनवायरनमेंट की वजह से भी कई पशु में Paralysis हो जाता है, अधिक गर्मी की वजह से भी, अधिक सर्दी की वजह से भी और अधिक बारिश की वजह से भी आपके पशु में Paralysis हो जाता है। यानी Paralysis के कई कारण हैं जो मैंने आपको बताए हैं, वो भी आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। ये तो है Paralysis के कारण। अब देखो Symptoms, Symptoms क्या हैं? ये Symptoms हैं, यदि आपका पशु बैठ जाए, खड़े होने में दिक्कत करता है, उसका शरीर काम नहीं करता है या उनके पैर हैं वो मूवमेंट नहीं ले पाते हैं। कई बार आपके पशु में Paralysis की वजह से गोबर व पेशाब ऐसे ही निकलता रहता है। इस तरह के Symptoms आपके पशु में देखने को मिलते हैं। अब Diagnosis क्या करना है? देखो Diagnosis Paralysis में आप बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं मिल्क फीवर और डाउनस काउ सिंड्रोम की वजह से। मिल्क फीवर क्या होता है? मिल्क फीवर पशुओं के ब्याने से पहले व ब्याने के बाद आपके पशु में हो सकता है, जो आपको पता भी लग जाता है कि उसमें आपके पशु का जो टेम्परेचर है वो डाउन हो चला जाता है। जबकि डाउनर्स काउ सिंड्रोम में क्या होता है कि डाउनर्स काउ सिंड्रोम पहचान नहीं पाते हैं कई बार milk fever downers cow syndrome के Paralysis है। डाउनर्स काउ सिंड्रोम में आपके पशु में क्या होता है कि आपके पशुओं के खड़े होने की दिक्कत, कोशिश तो करता है, कभी उठता है, कभी आगे वाले पैर से कोशिश करता है, कभी पीछे वाले पैर से, यानी थोड़ा उतार चढ़ाव उसमें होता रहता है, यानी उसका मूवमेंट, पैरों का मूवमेंट चलता रहता है। जबकि Paralysis यदि आपके पशु में हो जाए किसी भी अंग में तो वह अंग बिल्कुल भी काम नहीं करता है। यदि पीछे वाले पैर में हो गया तो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा वो पशु में, उसे आप पता भी लगाएंगे तो यदि आप वहाँ पर क्या करना है, यदि आप जैसे चाबी है या जिस प्रकार से निडल है उसको आप लगा करके वहाँ से यदि क्लिक करेंगे तो यदि वहाँ पर आपका पशु पैर हटाएगा नहीं या शरीर का कोई भाग है वहाँ पर उसको दर्द महसूस नहीं होगा, तो आपको ये देख लेना चाहिए कि आपके पशु में इस अंग के अंतर्गत परिपूर्ण रूप से Paralysis हो गया है।
एक और बताना चाहता हूं कि जब भी यदि आपके पशु में यदि Paralysis हो जाता है, लकवा यदि आपके पशु में हो जाता है, तो उसे चैन पुल की सहायता से दिन में दो बार उठाने की कोशिश करें ताकि उसकी बॉडी की थोड़ी एक्सरसाइज होती रहे और उसका जो पशु में यदि बॉडी के जिस भाग के अंदर Paralysis हुआ है वहाँ पर थोड़ा बहुत यदि आप उसे चैन पुल से खड़ी करने की कोशिश करेंगे तो उसमें ब्लड का सर्कुलेशन जरूर हो। ये तो आपको करना ही करना है। अब देखो ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट क्या है कि यदि आपके पशु में यदि Paralysis हो जाता है तो एक ही हिस्से में, एक ही, एक ही भाग की एक ही तरफ क्या होता है पड़ा रहता है। तो क्या होता है कि पशु का जो नीचे वाला हिस्सा है वो गिलना प्रारंभ हो जाता है। तो वहाँ पर अच्छी कोई घास फूस रखें या कोई गद्दा, जो गद्दा है दार, वहाँ पर उस जगह पर रखें ताकि उस स्थान को आप गलने से बचाएं, वरना वैसे ही उन पशुओं की क्या है कि गल करके मौत हो जाती है। तो इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अब ट्रीटमेंट में कौन से हम इंजेक्शन उपयोग में लेंगे, कौन सी medicine उपयोग में लेंगे, इसको जो medicine व इंजेक्शन व लिक्विड कौन कौन से लेने चाहिए वो मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के आपको मैं चलता हूँ। जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो ट्रीटमेंट दिख रहा है ये ट्रीटमेंट करना है। यदि आपके पशु में Paralysis हो जाता है तो आपके पास यदि नज़दीक यदि पशु चिकित्सक है तो उससे आप ये इलाज करवाना है। तो उसमें क्या इलाज करेंगे, माइफेक्स प्रयोग करनी है जिसके अंतर्गत साल्ट हो, कैल्शियम, मैग्नीशियम, बोरोग्लूकोनेट। वैसे माइफेक्स के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा करके देख सकते हैं। यानी माइफेक्स का आपको प्रयोग करना है साढ़े चार सौ एम एल, यानी साढ़े तीन सौ एम एल आपको उसे आई वी लगा देना, सौ एम एल उसे सबकट इंजेक्शन लगा देना ताकि इसका लंबे समय तक असर बना रहे। और उस पशु को आप प्रयोग करनी है इंटालाइट, जो बीस परसेंट डेक्सट्रोज होता है, इंटालाइट हो या रिंटोज हो, कोई सी बोविलाइट हो, इनमें से कोई सा भी आपको ये प्रयोग करनी है। ये कितनी करनी है, एक लीटर कम से कम आपको ये करनी है। अब इस इंटालाइट के अंदर आपको कौन से इंजेक्शन प्रयोग करने हैं, जे इंजेक्शन लेना आपको मिकोवेट अक्सल, जो मिथाइलकोबालामिन हो, साल्ट का इंजेक्शन हो जो आपको दिख रहा है, ये इंजेक्शन पंद्रह एम एल लेना है। ये इंजेक्शन जिस प्रकार से पर एम एल के अंतर्गत मिथाइल कोबालामिन आता है ढाई सौ एम सी जी, तो ये इंजेक्शन आप उस पशु को लगा देना है जो आपको दिख रहा भी है पर एम एल में। इस साल्ट का कोई भी इंजेक्शन हो जिसके अंदर ढाई सौ एम सी जी मिथाइल कोबालामिन होना चाहिए, ये प्रयोग करना है। और साथ ही साथ उस पशु के लिए आप टोनोफॉस पंद्रह से बीस एम एल या सोडियम एसिड फास्फेट का कोई सा भी इंजेक्शन या टोनोफॉस, ये पंद्रह से बीस एम एल ही इस ड्रिप के अंदर डालना है। और ड्रिप के अंदर डालने के साथ साथ उसे मल्टीविटामिन भी सख्त ज़रूरत होती है ऐसे पशुओं को जिसके अंदर vitamin B one, B six and B twelve हो। तो इसके लिए जो ये इंजेक्शन है ट्राइबिवेट, ये ट्राइबिवेट इंजेक्शन आप उस पशु को लगाना है।
ये इंजेक्शन भी क्या है कि इस ड्रिप के अंदर ही प्रयोग करना है। कितना करना है, 15 से 20 एम एल आप ये इंजेक्शन है ये इसको प्रयोग करना है। तो ये तीनों injection methyl cobalamin, Tonophos, vitamin B one, B six, ट्राइबिएट, ये तीनों इंजेक्शन इस इंटालाइट के अंदर डाल करके उसे आई भी उस पशु को लगाना है। ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन उस पशु को लगातार 3 से 5 दिन जब तक पशु ठीक नहीं रहता है, ये इंटालाइट के साथ आप उस पशु को देना ही देना है। माइफेक्स एक बार लगानी है आपको, यदि ज़रूरत पड़े तो आप तीसरे दिन भी आप रिपीट कर सकते हैं, वरना आपको 20% डेक्सट्रोज और अदर जो इंजेक्शन आते हैं ये इंजेक्शन आपको प्रयोग करने करने हैं। और रही बात उस पशु को जो सोडाफोस पाउडर आता है जिसके अंदर साल्ट और सोडियम एसिड फास्फेट, ये पाउडर 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम शाम लगातार उस पशु को दिलाना है 15 से 20 दिन, जिसके अंदर साल्ट और सोडाफोस। वैसे सोडाफोस के बारे में मेरे चैनल पर डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। ये भी उस पशु को दिलाना है। इसी के तौर पर आपको जो लिक्विड आता है जिस प्रकार से मेनकाइंड का जो मिनरल सिरप है न्यूरोकाइंड प्लस सिरप, ये सिरप भी उस पशु को 100 एम एल पर डे के हिसाब से कंटिन्यूटी देनी है। ये कब तक देनी है, ये आप अपने उस पशु को 20 दिन से लेकर के 1 महीना 1.5 महीना कंटिन्यूटी आप उस पशु को देनी है जिस पशु में Paralysis हो गया है। ऐसा नहीं है कि आपको 2 से 4 दिन देते ही आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो सिरप होती हैं, जो कोई भी यदि Paralysis डिजीज़ होती है तो उसके लिए लंबे समय तक दी जाती हैं, तो ये भी उस पशु को दिलानी है। ये ट्रीटमेंट तो आपको करवाना ही करवाना है और ये लिक्विड पाउडर उस पशु को दिलाना ही दिलाना है। रही बात तो एक और बताना चाहता हूँ कि आप उस पशु की डिवर्मिंग भी करवाएं, क्योंकि डिवर्मिंग की वजह से भी आपके पशु में इस प्रकार की टॉक्सिटी हो जाती है जिसकी वजह से भी Paralysis हो सकता है। तो आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम जो एंथेलमिटिक जो आती हैं, जो मैंने वीडियो भी बनाया था नीलजान के बारे में, आईटेक के बारे में, इस प्रकार की जो डिवर्मिंग है उन पशुओं को करवानी है ताकि उस पशु में ज़्यादा तक इंटरनल जो टॉक्सिटी न फैले। यदि पशु लंबे समय तक यदि पड़ा है रहेगा तो उसमें क्या है कि वह पशु नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में चला जाएगा, ये तो स्वाभाविक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, उस पशु को गुड़ खिलाना है। गुड़ कितना देना है, 100 से 150 ग्राम आप उस पशु को गुड़ भी जरूर खिलाएं पर डे के हिसाब से, लगातार 10 दिन तो उस पशु गुड़ दें। गुड़ से क्या है कि आपके पशु को एनर्जी मिलेगी, नेगेटिव एनर्जी में नहीं आ गया। साथ ही साथ उस पशु को जो मिनरल मिक्सर पाउडर है वो पाउडर भी आप उस पशु को देते रहें, वो तो आपको करना ही करना है। अब देखो, बहुत सी इस प्रकार की जो मैंने एक होम्योपैथिक दवा भी बताई थी, यदि आपके पशु में यदि आपका पशु बैठ जाए खड़ा नहीं हो पाता है तो कौन सी, तो एक जो Homeopathic Medicine आती हैं, जो लिक्विड Paralysis के ड्रॉप्स आती हैं, वो ड्रॉप्स भी आप दे सकते हैं। वो ड्रॉप्स आप जिस प्रकार से 10 बूंद है उनकी, तो वो रोटी में मिला करके दे सकते हैं, डायरेक्ट उनके मुंह में दे सकते हैं। जब यदि Homeopathic Medicine उस पशु को देते हैं तो 2 घंटे पहले और 2 घंटे बाद उस पशु को कुछ खिलाना पिलाना नहीं चाहिए। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। वैसे कौन सी देनी है वो मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है, उसकी भी वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। वो भी आप बीच में जो ये medicine चल रही है उनमें देते रहें, कोई उनका साइड इफेक्ट नहीं होगा, बट इसका रिजल्ट आपके पशु को और ज़्यादा मिलेगा। ये तो आपको करना ही करना। आज मैं पूरा Paralysis का पूरा ट्रीटमेंट मैं बता रहा हूँ, जिसके अंतर्गत देसी इलाज भी हो। देसी इलाज ये है कि यदि आप उस पशु को 2 से 3 लीटर आप दूध लेना है, दूध लेकर के उसमें पशु जो अंडे का जो पीला भाग होता है, अंडे का जो पीला भाग, कितने अंडे का पीला भाग होना चाहिए, कम से कम 5 से 6 अंडे का पीला भाग उस पशु को होना चाहिए पिलाने के लिए। तो 2 से 3 लीटर दूध ले लें और 5 अंडे का जो पीला भाग है वो मिलाकर आप उस पशु को पिलाएं लगातार कितने दिन, 3 से 4 दिन। वो भी आप उस पशु पर कर सकते हैं जिन पशुओं को Paralysis हो गया है। एक और बताना चाहता हूं कि यदि आप उस पशु को सरसों के तेल से को गर्म करके पानी में मिला करके आप उसका मसाज भी कर सकते हैं, या सरसों के तेल से भी मसाज कर सकते हैं, या आप जो सरसों होती है उसको सरसों का जो गर्म पानी होता है उसको सरसों को उसमें ले बना लेना है और जहाँ पर यदि जिस स्थान पर यदि पशु को Paralysis हो गया है, सरसों के जो बीज होते हैं उनको आप पानी के साथ क्या करना है, बारीक पीस लेना है और उनका ले बना लेना है। ले बना करके उस पशु में जिस स्थान पर Paralysis है अंग पर, वहाँ पर एक लेप बना करके छोड़ देना है। इस प्रकार से भी आपके पशुओं को रिकवरी मिलती है। और यदि आप पशु में इस प्रकार भी नहीं कर सकते तो सरसों के तेल से आप उस पशु की दिन में 2 से 3 बार उस पशु की मालिश जरूर करें तो भी उस पशु को फायदा मिलेगा यदि इस तरह की यदि दिक्कत है तो। और आपको क्या करना है, यदि पशु को चैन पुल की सहायता से भी आप उस पशु की एक्सरसाइज करवानी है। देखो मैंने आपको जहाँ तक हो सकता है Paralysis के बारे में मैंने डिटेल से बताने की कोशिश की है, Allopathic Medicine भी बताने को बताई है, होम्योपैथी भी बताई है, आयुर्वेदिक देसी नुस्खे भी बताए हैं, साथ ही उनके मसाज भी बताई है कि किसकी मसाज आपको करवानी चाहिए यदि आपके पशु में Paralysis हो जाए तो। वीडियो लंबी ज़रूर बन गई है, लेकिन वीडियो में मैंने आपको प्रॉपर नॉलेज दे दिया है। यदि आपके लिए मैं इतनी मेहनत करके मैं वीडियो बनाता हूं तो आप इस चैनल को Subscribe भी ज़रूर कर लें, लाइक भी कर लें और शेयर भी करें। जितना हो सकता है इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं, पशुपालक हैं, उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें ताकि उनको बहुत ज़्यादा फायदा मिले, क्योंकि उन पशुओं में बहुत लोगों के जो Paralysis की वजह से पशु खत्म हो जाते हैं, ताकि उन पशुओं को पशुपालकों को इनकी राहत मिले ट्रीटमेंट करने में। तो वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।